अस्त्रामु अलेकुम वेलकम टू स्टूडन्ट ट्यूब तो आज की लेक्चर में हम नाइन्थ क्लास की बियॉलजी का चेप्टर त्री चल रहा है और इसका टॉपिक है एम्स और प्रिंसिपल्स ऑफ क्लासिफिकेशन इस पर डिसकेशन करेंगे तो चले स्टार्ट करते है एम्स और प्रिंसिपल्स ऑफ क्लासिफिकेशन पिछले लेक्चर में हमने बात की थी कि वो क्या होती है क्लासिफिकेशन की डेफिनेशन भी देखी थी और साथ ही इम्पॉर्टन्स ऑफ बात की थी अब हम बात कर रहे हैं एम्स और प्रिंसिपल्स ऑफ क्लासिफिकेशन य जिस तरह हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि बायो डैवरसिटी की एहमियत किया है, ठीक है? A system of classification is necessary because of the abundance of the variety of life on earth. अब system of classification क्यों जरूरी है? क्योंकि जमीन पर बहुत सारी variety of life पाई जाती है, इसलिए उसकी classification करना जरूरी है, क्योंकि हमने chapter के शुरू में पढ़ा था, कि biologists जो है, वो different organisms को small groups में तक्सीम करते हैं, क्यों? ताकि वो उसे अच्छे से समझ सकें, उसे identify कर सकें, तो इसलिए classification का जो system है, वो बहुत ही ज़ादा जरूरी है. अब there are currently around 1.5 million species that have been described and have been given scientific names. अब यहाँ पर 1.5 million species की बात करने हैं, और species जो है, वो सबसे छोटा unit होता है taxonomica, ठीक है? जो कि हमने 1st chapter में पढ़ा था, जमीन पर जो species हैं, वो है 1.5 million species पाई जाती हैं, जिनको अभी तक describe किया गया है. यानि कि यह वो species हैं, जो कि अभी तक describe कि गई हैं, यानि जिनने found कर लिया गया है, और उन्हें scientific names दिये हैं. अब in future, more can be identified if they are found. तो future में chances हैं कि और भी species जो हैं, वो identify और found की जा सकती हैं. To study such a diverse pack of organisms exist on earth, biologists classified the organism into groups and subgroups. तो वो ही बात आ गई कि जानदारों को अच्छे से study करने के लिए, जो भी जमीन पर पाई जाते हैं, जितने भी जानदार, तो biologists जो हैं, वो इन्हें classify कर देते हैं, उन जानदारों को, छोटे groups में, या फिर groups के भी जो मजीद groups बना दिये जाएं, तो वो किलाते हैं, subgroups. अब this grouping of organism is called biological classification. अब ये जो grouping है जानदारों की, वो किलाती है biological classification. इसके बाद बाद आती है, principle of classification, यानि के उसूल क्या है classification के. Some organisms share similar fundamental characteristics और function. अब को जानदार ऐसे होते हैं, जिनके जो खुसूसियात हैं और जो functions होते हैं, वो same होते हैं. It is further explained by means of morphology. और जिसे मजीद explain किया जाता है, morphology, यानि के जाहिरी साख्त. जो हमने पढ़ा भी था कि morphology deals with the external feature of an organisms, in which we study the organism on the basis of their homologos. अब इसमें हम study करते हैं, जानदारों को homologos की base पर homologos क्या होता है? Similar in structure and have different function. यानि के उनका जो structure होता है, वो तो same होता है, बढ़ उसका function जो होता है, वो different होता है. ठीक है? And analogous, यानि different in structure and have same function. उनका structure different होता है, बढ़ उसका function same होता है, यानि के ऐसे दो जानदार है, जिनका structure जो हो different है, बढ़ उसका function जो हो same है. जिस तरहां के नीचे picture में दिखाया गया है, analogous structure, यानि के structure different है, बढ़ function same है. यहाँ पर wings of butterfly and wings of bat, अब दोनों उड़ते हैं, wings का काम उड़ना है, यानि के एक चिमकाडर के भी जो wings हैं, वो उसे उड़ने में मदद देते हैं, और एक तितली के भी जो पर हैं, वो उसे उड़ने में मदद देते हैं, बढ़ दोनों का structure अलग-अलग है. अब यहाँ पर है homologous structure, यह इनके structure same है, बढ़ function अलग है, जैसे कि alligator का अगर हम structure देखें, इसके बाद human का देखें, यहाँ पर इनका structure जो है, वो same है, बढ़ इनका function जो है, वो different है, क्योंकि अगर हम इक bat का structure देखें, तो यह इसका wing है, जो इसे उड़ने मदद देता है, अगर हम एक human का देखें, तो यह उसका हाथ है, ठीक है, इनसान उड़ नहीं सकता, तो function जो है, वो different है, इसी तरह human और cat, इन दोनों का, अगर हम यह हाथ देखें, तो structure जो है, वो similar है, बढ़ function different है, इसी तरह whale है यह और यह bat है, तो function different है, बढ़ structure जो है, वो same है, have you seen the arm of a man and wing of a bird which type of structure is this so यह है homologous structure जैसे के भी हमने उपर पढ़ा sometimes it is impossible to classify organism using morphological characters अब कभी गभी ऐसा भी होता है कि सिर्फ morphological structure, morphological character देखते हुए classify करना जानदारों को मुश्किल हो जाता है तो फिर scientists use other characteristics to classify organism which include पर साइंस्दान जो है वो classification के लिए क्या करते हैं cytology and genetics in which organisms are classified on the basis of cellular study, genetic constitution and their development pattern अब जब उनकी classification करना morphology के जरिए मुश्किल हो जाती है तो पर साइंस्टेस्ट cytology or genetics का सहाला लेते हैं यानिके जानदार जो हैं उनके cells का मुताला किया जाता है उनके genes को देखा जाता है और साथ ही उनकी जो development है उसे देखा जाता है biochemistry is also employed in which the chemical substances of the organisms are compared इसके साथ जो biochemistry की मदद से भी इनमें जो chemical substances हैं जो भी इनमें chemical अशिया पाई जाती हैं जैसे कि हमने पहले पढ़ा था जो कि biochemical elements जो कि जानदारों में पाई जाते हैं उसके base पर भी classification करना एहम साबित होती है इसके बाद है taxonomic hierarchy यानि के hierarchy मतलब होता है दर्जाबंदी ठीक है the groups into which organisms are classified are known as taxonomic categories और taxa singular taxon अब classification के अमल से जानदारों को जो different groups में तक्सीम कर दिया जाता है या पिर उनके जो different groups बना दिया जाते हैं उसको कहते हैं taxonomic categories और taxa या पिर अगर singular form में उसे कहेंगे taxon ठीक है the taxa are arranged in ascending order and form a ladder called taxonomic hierarchy अब taxa को जो है ascending order ascending order का मतलब है छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा यानि के छोटे से बड़े order में तर्तीब दी जाती है and form a ladder यानि के उनके जो तर्तीब है वो एक सीड़ी नुमा होती है call taxonomic hierarchy जिसे कहते है taxonomic hierarchy यानि के टेक्सा में यह होता है कि ग्रूप्स को इस तरह से तर्तीब दी जाए कि वो छोटे से बड़े की तरफ जाए और साथ ही उनकी जो तर्तीब है वो इस तरह लगे सीड़ी नुमा ठीक है तो इसे कहते है taxonomic hierarchy all organisms are classified into five kingdoms अब जितने भी organisms है जितने भी जानदार है उनको five kingdoms में तक्सीम किया जाता है classify किया जाता है so the kingdom is the highest taxon of classification तो kingdom जो है वो classification का सबसे बड़ा दर्जा है ठीक है जैसे कि हमने बात की न छोटे से बड़ा so सबसे छोटा जो है हमने बात की थी सबसे छोटा क्या होता है species तो इसी तरह सबसे बड़ा क्या है kingdom ठीक है on the basis of similarities each kingdom is further divided into smaller taxa in the following ways और फिर similarities की basis पर यानि के उनमें कौन सी चीज़े जो है एक जैसी है मतलब उनकी क्या मुशाबहत है तो फिर उसे मजीद छोटे groups में तक्सीम किया जाता है जिसे groups यानि के taxa में तक्सीम किया जाता है जैसे के नीचे दिखाया गया है do you know the one who studies taxonomy is called taxonomist तो क्या आप जानते हैं कि जो taxonomy का मुटाला करता है वो taxonomist कहलाता है ठीक है तो यहाँ पर हम देख सते हैं छोटे से बड़े तो सबसे पहले है species, then genus, family, order, class, phylum and then kingdom ठीक है इसके बाद है यहाँ पर units of classification the smallest and basic unit of classification is species जैसे कि हमने फर्स चैप्टर ही पढ़ा था कि species जो है वो classification का smallest unit होता है taxonomic studies consider a group of individual organism with the fundamental similarities as a species taxonomic study है उसमें species में ऐसे जानदारे हैं यानि कि species एक ऐसा group है जिसमें ऐसे organisms होते हैं जिनकी खुसूसियाद जो है बुनियादी खुसूसियाद जो है वो similar होती है यानि कि same होती है thus all the members of the particular species share the similar characteristics and they can naturally interbreed and produce a fertile offspring और ये जो है interbreeding करते हैं और जिसके जरिये जो offspring होती है offspring का मैंने आपको पहले ही बताया था offspring का मतलब होता है औलाथ और जिसकी शकल में इनकी जो नसल है वो अफजाइश पाती है साथ ही closely related species are grouped together into gender singular genus अब एक जैसी मुमासलत रखने वाली जो के closely related species होती है उनको एक साथ group कर दिया जाता है और जब वो एक साथ group हो जाते हैं तो वो कहलाते हैं जेनरा अगर grouped होंगे बहुत सारे तो जेनरा कहलाएगा और अगर एक होगा तो जेनरा कहलाएगा जिस तरह से उपर है similar genre are group together into families अब जब genre जब बनते हैं मिलते हैं एक साथ जब वो group together होते हैं तो फिर family बनती है ठीक है इसके बाद जब family एक साथ मिलती है तो फिर order बनता है इसके बाद order classes में change होता है फिर जब classes एक साथ मिलते हैं तो phyla और division बनता है इसके बाद जब phyla या फिर division एक साथ group together होते हैं तो फिर एक kingdom बनता है तो species सबसे चोटा unit और kingdom जो है वो सबसे बड़ा unit होता है इसके बाद यहाँ पर जो है simple classification of two organism है यानि के texa अब यहाँ पर जो two organism है वो है एक human है और एक पी है अगर kingdom देखें तो human जो kingdom में आते हैं वो है animalia अब पी यानि के matter वो उसका kingdom है plantae फिर phylum में देखें तो human जो है वो आते हैं codate और पी जो है वो आता है magnolio phyta में इसके अगर हम देखें तो वो है magnolio side order देखें तो वो है primate और अगर पी का अगर हम order देखें तो वो है phabolis इसके बाद human की जो family है वो है monindy और पी की जो family है वो है phabacy human का जो genus है वो है homo P का है pysam species है sapiens P की species is sativum इसके बाद human का scientific name जो है वो है homo sapien और P का scientific name है pysam sativum aims of classification biologists classify the organisms in order to make them study easily so the science of classification is called taxonomy अब biologists जो है वो जानदारों के मुताले को आसान बनाने के लिए यानि किसी भी organism का अच्छे से मुताला किया जासे के इसी लिए उनकी classification की जाती है और classification के इस science को कहा जाता है taxonomy जो कि हम अपने first chapter में पढ़ चुके हैं taxonomy जो है tasb यानि के group से बना है nomi यानि naming जिसका मतलब हो गया group naming अब the main aims of this branch are to determine similarities and dissimilarities among organisms so that they can be studied easily अब जानदारों में कौन सी चीज़ें similar हैं कौन सी चीज़ें similar नहीं हैं उसके basis पर उनकी जे study है वो असान हो जाती है इसलिए उनकी classification की जाती है second aim is to find the evolutionary relationship among organism और साथ ही जानदानों के दर मियान जो एक इर्तकाई relationship है उनका इर्तकाई तालुक है उसको तेलाश करना ठीक है अब use internet to search out three different species belong to same genus तो यह आपने find out करके comment section में बतानी है तो I hope यह lecture आपको अच्छे समझ आ गया होगा वीडियो helpful रहा हो तो आपने से करना है like अपने friends के साथ share करें और चैनल पर नहीं होएं तो subscribe के बगएर मच जाएगा मिलते हैं next video में तब तक के लिए अलाहाफिस